डॉक्टर टीना, यहाँ पर राजीव जेटली तो कह रहे हैं कि संभल जाएगी स्थिति, लेकिन कांग्रेस के लिए भी हालत, वो तो आप तो लगातार दावे कर रहे थे, तमाम स्ट्रेटेजीज आपने अपना ली थी, लास्ट मोमेंट तक आपने लिस्ट जो है अपनी छिपाए रखी, आखिरी दिन छियासी उम्मीदवार, बाकी तीन की तो नामांकन नामांकन के आखिरी दिन ही आपने जारी की, लेकिन उसके बावजूद भी आपके यहाँ भी कम बगा, बगावती सुर नहीं दिख रहे हैं।
यही कह रहा हूँ।
बयालीस ऐसे कैंडिडेट्स लड़ना चाहते थे, नहीं लड़ पाए।
जी। जी, शुक्रिया। देखिए मेरी आवाज आ रही है?
हाँ हाँ बोलिए डॉक्टर टीना।
जी जी। देखिए, शंखनाद हो चुका है और बदलाव का बिगुल बज चुका है और हरियाणा के हरियाणा वासियों ने ये मन बना लिया है कि कांग्रेस पार्टी की सरकार बनने जा रही है। और बार बार हम कह रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी जा रही है और कांग्रेस पार्टी की सरकार बनने जा रही है। अभी मैं आपको ये बता दूं कि देखिए, हमारे यहाँ जब आ, आ, जैसे ही चुनाव आयोग की तरफ से घोषणा हुई, पच्चीस सौ छप्पन आवेदन आए कांग्रेस पार्टी के लिए नब्बे सीटों के लिए, और इसी में हम लोगों को ये बड़ी चुनौती थी हम लोगों के सामने कि बेस्ट से बेस्ट कैंडिडेट उसमें चुना जाए।
हम्म।
और उसमें जब जिस तरीके से हम लोगों ने रणनीति के तहत नब्बे कैंडिडेट निकाले और उसके बाद अगर कोई किसी व्यक्ति को टिकट नहीं मिलता है, जाहिर तौर पर वो नाराज भी हो जाता है। जैसे कि मैं अपने बारे में भी बताऊं कि मैं खुद टिकट मांग रही थी अपनी पार्टी से, लेकिन मुझे टिकट नहीं मिला। लेकिन अगर कोई व्यक्ति संगठन से जुड़ा हुआ है और वो ये समझता है कि हम संगठन, अगर हमें कोई जिम्मेदारी नहीं दी गई तो हम अपनी दूसरी जिम्मेदारी निभाएंगे। तो देखिए, सबसे पहले तो मैं ये बता दूं कि जो जनता, जो कैंडिडेट या जो व्यक्ति ये चाहता था कि टिकट ना नहीं मिल पाया किसी कारणवश, तो मुझे लगता है कि जो कांग्रेस पार्टी को समझता है, वो जानता है, वो कांग्रेस पार्टी के साथ जुड़ा हुआ है। और ये जो चुनाव है, ये मैं हरियाणा का चुनाव, मैं इसे आम चुनाव कहती हूँ, ये बहुत अहम चुनाव है।
हम्म।
ये इसलिए अहम है क्योंकि लगातार आप देखेंगे युवा युवा इस हरियाणा सरकार से, भारतीय जनता पार्टी की सरकार से पूरी तरीके से त्रस्त था, नौकरी के लिए दर बदर हो रहा था, पलायन कर रहा था। और लगातार आप देखेंगे यहाँ घोटाले, एक से एक घोटाले, भ्रष्टाचार घोटाले, खनन घोटाला, कितने ऐसे घोटाले, अमृत घोटाला, तमाम ऐसे घोटाले हुए जिससे लोग बिल्कुल पूरी तरीके से हरियाणा में कहते हैं धाप गए थे भारतीय जनता पार्टी से। और अगर आप देखेंगे कि लगातार जैसे ही इन्होंने फर्स्ट लिस्ट निकाली भारतीय जनता पार्टी ने, इनके यहाँ तो झड़ी लग गई थी, ढाई सौ के करीब नेताओं ने इस्तीफे दे दिए। आप मुझे एक बात बताइए कि जब से आ, क्योंकि खुद के नेता भी नहीं नहीं इनके इनके खुद के नेता, इनके खुद के नेता मनी मन में ये कहते हैं हम लोगों के सामने कि कांग्रेस पार्टी,
नंबर आपके यहाँ भी कम नहीं है, वहां सैतालीस है तो आपके यहाँ भी बयालीस है भाई। और आपके यहाँ तो चुनौती सिर्फ यही नहीं है, आपके यहाँ तो आंतरिक जो गुटबाजी है, अभी भी हुड्डा और शैलजा गुट, उनको लेकर तकरार अभी तक थमती नहीं नजर आ रही है, दबे सुर से वो तकरार दिख रही है।
देखिए नहीं, आपने आपने पूजा जी कल कल शैलजा जी को सुना नहीं,
दूसरा आपने सवाल खड़ा कर दिया, पहले तो गठबंधन की तस्वीर दिखाकर और फिर उसके बाद खुद ही जो है हाथ खींचते नजर आए।
नहीं नहीं पूजा जी कल आपने शैलजा जी को सुना नहीं, शैलजा जी ने खुद कहा, अपने मुंह से कहा है कि जो पार्टी, जो टिकट मिलता है हाईकमान तय करता है और हम उस निर्णय से खुश हैं। तो किसी तरीके की कोई गुटबाजी नहीं है। ये भारतीय जनता पार्टी जानबूझकर मीडिया के माध्यम से और जिस तरीके से दिखा रही है, बना रही है, ऐसा Haryana में कुछ नहीं है। Haryana की जनता सिर्फ और सिर्फ ये चाहती है कि कांग्रेस पार्टी की सरकार बने और जो हाथ का जो पंजा है वो इस सरकार में आए, क्योंकि लगातार आप देखेंगे कि जब से ये सरकार 10 साल से रही है सत्ता में, आप देखिए कि कोई ऐसा विकास का काम नहीं किया। Haryana जहां नंबर 1 था विकास के मामले में, वहां पर बेरोजगारी में नंबर 1 बन गया, अपराध में नंबर 1 बन गया है। और लगातार यहाँ पर देखिए कि महिलाओं के साथ किस तरीके से दुराचार हो रहा है। और मुझे तो ये लगता है कि जब कोई व्यक्ति पीएचडी किया हुआ हो तो
जब vinesh phogat को, जब आपने vinesh phogat को जब मैदान में उतारा तो ये नारा दिया गया था कि भाई चक दे इंडिया, चक दे Haryana. इंडिया तो है ही नहीं ना अब, अब तो कांग्रेस है।
देखिए, मुझे ऐसा लगता है कि जिस तरीके से आ, हमने पहले भी कहा, कांग्रेस पार्टी पूरी तरीके से सक्षम है चुनाव लड़ने में। कांग्रेस पार्टी अकेले भी चुनाव लड़ने में सक्षम है और अब आपने सुना होगा हुड्डा जी बार-बार ये बात बोल रहे हैं। लेकिन अगर, अगर आ, जिस तरीके से इंडिया अलायंस के साथ हम लोग लगातार प्रयास कर रहे थे कि गठबंधन हो, जिस तरीके से आम आदमी पार्टी और इन्होंने अपनी निर्णय लिया और उन्होंने निकाल, मुझे लगता है कि इसमें हम लोगों की कोई कमजोरी नहीं, कोई गलती नहीं है।
ये प्रयास हो रहा था या फंसाया जा रहा था डॉक्टर टीना? तस्वीर कुछ और ही नजर आ रही थी।
हम लोग लगातार इंडिया अलायंस को सफल बनाने में कामयाब रहे। हमने अपने गठबंधन धर्म बहुत अच्छे से निभाना जानते हैं और हम अपना गठबंधन धर्म निभा।